हेलो my YouTube family, कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत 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 अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स हम लोग जा रहे थे, कितनी बच्चों की आवाज़ आ रही है, शायद मेरी आवाज़ आ ही नहीं रही होगी, मैं अपने मेरी आवाज़ आ ही नहीं रही होगी, इधर ही बैठ जाती हूँ मैं। तो फ्रेंड्स बाई टाइटल देख के आप लोग समझ गए होंगे कि मैं कहाँ जा रही हूँ और क्या हुआ है। तो अगर समझ ही गए हैं तो चलो Vlog आगे बढ़ाते हैं और आगे ही Vlog में कंटिन्यू रहिए, आप लोगों को पता चल जाएगा। तो मैं रेडी हो गई हूँ, मैं गई थी लाइव अपने इसी Indian Vlogger Gauri पर। तो अगर आपने कल की लाइव नहीं देखी, बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा था, तो जाकर देख सकते हैं आप मेरी लाइव। और अभी फ़िलहाल हम लोग जा रहे हैं, मम्मी जी इंतज़ार कर रही हैं मेरा नीचे, तो चलो चलते हैं भाई नीचे, नहीं तो कहीं वो गुस्सा हो जाए। <laughs> तो फ्रेंड्स यहाँ पर गई मैं मिठाई लेने के लिए, फ्रूट तो ले लिए थे हमने, हस्बैंड लेकर आ गए थे, और यहाँ से हमने ले ली मिठाई, क्योंकि दीदी घर जा रहे हैं, खाली हाथ तो जाते नहीं हैं। बांध लेती पहले।
अरे बाप रे, सेम है बिल्कुल।
हाँ वो भी सेम है ना?
भैया लो बाबू भाई।
ये लो।
अरे आंटी, ये ये सब चीजों की वैसे अब जरूरत नहीं है आप।
नहीं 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 जरूर नहीं है, पर है जरूरत।
लो दो भूमि दो।
वो देख रही है बराबर।
अरे
ऋचा वो देख रही है अपनी फोटो।
अब भूमि के लिए भी लाई हूँ कपड़े।
ये भूमि की ड्रेस
भूमि के, हाँ भूमि के लिए भी कपड़े लेकर आए।
सेम है, दिखाओ।
हाँ देखो।
हाँ।
नाशा और भूमि का तो सेम आता है ज्यादा।
सेम आता है, पिंकी बुआ लाती है उनकी।
खोल के ले लो।
हाँ।
मामा मुझे खोल के
हाँ। हाँ तो खोल के देख लो, देख लो खोल के हाँ खोल लो।
मैं खोल लूं?
अरे तक्षु के लिए हम देखें जरा।
नायिका में गौरी की झलक है।
<laughs>
जब हम देखने गए थे अस्पताल में तभी हमने बोला।
हाँ। हाँ। नाइशा हटो। हाँ।
रेलवे हॉस्पिटल
अरे तक्षु की ड्रेसेस।
बाप रे बाप, ये क्या इतना सारा, और ये भी तेरे आंटी नहीं है, ये तो बहुत सारा है।
वाह
नहीं
ये अरे वाह, ये तो कितनी प्यारी है।
नहीं, सुंदर, सुंदर।
बाप रे बाप, पूरा उसका वो कर दिया।
कितनी कितने
अब पहना ना, छोटे ही हैं।
ना तो मैं
हाँ।
ये यही इतनी
फ्रॉक बड़ी प्यारी है।
हाँ बहुत सुंदर प्यारा कलर है ये कितना अच्छा है।
इधर दिखाना एक बार।
बहुत सुंदर।
इसमें ये मत बताना मैं इसकी मम्मी हूँ।
बनी का सेट।
मेरी हालत इतनी
तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि बेबी किसको हुआ है। तो रिंकी दी जो मेरी ननद है, उनकी जो जिठानी है दीदी, उनको बेबी बेबी गर्ल हुई है। तो हम लोग मिलने के लिए गए थे कि चलो मिल के आ जाते, क्योंकि भैया बाहर जॉब करते हैं, नेवी में हैं, तो भाभी भी साथ में ही रहती है, फिर वो चली जाएंगी। और ये वाला जो Vlog है ये है अगले वाले दिन का Vlog. तो यहाँ पर मेरा मॉर्निंग का जो रूटीन रहता है, जो वैसे आप लोग जानते ही हो मैं कितने बजे उठती हूँ, तो मैं अपनी पूजा की मतलब जो फ़ोटो है उनको पोंछ रही हूँ। इसके बाद जो मेरी मेन पूजा है वो स्टार्ट हो जाएगी। वैसे आ, सबसे प्रथम आ, कोई भी भगवान को स्नान कराने से पहले या कुछ भी करने से पहले एक दीपक ज़रूर लगा देती हूँ। तो दीपक धूप तो लगा दिया है, मंदिर पर भी मैं जल चढ़ाकर आ गई हूँ। तो बस यहाँ पर मैं अपनी पूजा कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कर रही हूँ नाश्ता, और नाश्ते में चना है, मूंग है, इन सारी और राजमा है, तीन चार स्प्राउट्स रहते हैं। और इनको ना अच्छा सा मतलब दो सीटी लगा लेते हैं। फिर इसके बाद में दही मिलाकर आप खाओ, आपको फ्राई मतलब वो कहते हैं ना छौंक लगाने की ज़रूरत नहीं है, सीधे मतलब ऐसे ही उबाल के और थोड़ा सा उसमें दही मिला के खाओ तो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और प्रोटीन भी हमें ज़्यादा मिलता है। और मम्मी जी ने हलवा बनाया था पापा जी के लिए, उनको खाने की इच्छा हो रही थी तो वो थोड़ा सा लेकर आई हूँ। मीठा तो आप लोग जानते ही हैं, मीठे की तो मैं बहुत ज़्यादा शौकीन हूँ, तो थोड़ा सा हलवा लेकर आई हूँ। वैसे सुबह सुबह नाश्ते में मीठा नहीं खाना चाहिए, नींद आने लगती है, और जिनका बीपी लो होता है खासकर उनको लिए तो सुबह सुबह मीठा नहीं अवॉइड करना चाहिए। तो बस यहाँ पर नाश्ता कर लेती हैं, इसके बाद चलते हैं किचन में और चलकर करते हैं आ, खाने की तैयारियाँ। और मैं आपको बताऊँ, नाश्ता करने के बाद हम दोनों सास बहू निकल गए थे साड़ी लेने के लिए। जैसा कि आप लोगों को ब्लॉग में मैंने बताया कि टीना दी ने एक छोटी सी अपनी शॉप खोली है साड़ी की पास में ही घर में, तो वहाँ पर हम दोनों सास बहू चले गए थे। तो बहुत ज़्यादा हमें लेट हो गया था पूरा, हम लोग बारह बजे गए थे और नहीं सॉरी साढ़े ग्यारह पे गए थे और बारह साढ़े बारह पे हम लोग वहाँ से आए हैं। पिंकी दी गुस्सा भी हो रही थी, बिना बताए दोनों कहाँ चली जाती हो। तो वहाँ देखने गए थे, देखते देखते हम लोगों को चार पांच साड़ियाँ पसंद आ गई थी, तो जो कि घर भी ले जाती हूँ मैं, वहाँ सबको पसंद आती हैं, क्योंकि यहाँ का जो कपड़ा है ना वो बहुत अलग है, बहुत अच्छा कपड़ा है यहाँ का, बहुत लाइट वेट साड़ियाँ रहती हैं। तो इसीलिए आप लोग देखते हो मैं इतनी साड़ियाँ पहनती हूँ मेरे ब्लॉग में, और इतनी हल्की हल्की रहती हैं सारी साड़ियाँ।
तो लेके आ गई थी चार पांच साड़ियाँ। अगर आप लोग कहोगे तो मैं अपने Vlog में ज़रूर दिखाऊंगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं, मैं मम्मी जी बोली पापा जी खाने की ज़्यादा कुछ इच्छा नहीं है तो सिंपल सब्जी रोटी बना लेते। तो मैंने फटाफट से पहले आटा लगाया, तब तक मम्मी जी ने भिंडी कट कर दी थी और हरी मिर्च का दी। बस सिंपल हम भिंडी की सब्ज़ी यहाँ पर बना लेंगे। तो बस यहाँ पर आ, आटा एक तरफ लगा कर रख देती हूँ। आज हमारी जो हाउस हेल्पर हैं आंटी, वो भी नहीं आई हैं, तो मैंने कहा सुबह के नाश्ते के बर्तन हैं, आटा लगाकर बर्तन धो लेती, पर नहीं मिला समय। पहले मैं सब्जी तुरंत छौंक के मैंने एक तरफ रोटियां बनाना शुरू कर दिया था, जिससे लेट ना हो बिल्कुल भी।
जाओगे तब बराबर आएंगे। हाँ और कोई मिल तो बोलना बोले तुम्हारे बुलाओ तब तो बुलाओ बुला बुला लेना। हाँ। हाँ। हाँ तो हाँ तो गाँव में काम है बढ़िया फायदा अच्छा बढ़िया है। हाँ सिंदूर की औरत भी है उसको भी साथ ले लेना। हाँ बोला भाभी करो भी बुलवा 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 लेने का। हाँ फायदा रहेगा बढ़िया प्रोग्राम होगा। और अरे क्या होगा नहीं बढ़िया होगा बेटा ऐसी बात नहीं है। लगे कोशिश करो कोशिश में कामयाब होते हैं।
तो फ्रेंड्स, जब मैंने खाना पूरा कंप्लीट हो गया, मतलब मेरी रोटियां पूरी बन चुकी थी, चपाती आधी बची थी, और पता चला कि अब मम्मी जी पापा जी कह रहे हैं कि हमको भूख नहीं है, और इन लोगों ने हलवा थोड़ा खा लिया था, ज़्यादा कह रहे थे इच्छा नहीं है। सुबह मॉर्निंग में जैसा कि आपको बताया था नाश्ता कर रही थी तो बना था, तो अब उनकी इच्छा नहीं हो रही, तो इतना बुरा लगा मुझे। मैंने कहा यार इतनी जल्दी जल्दी मैंने पूरा खाना कंप्लीट किया है। मैं कहूँ मेरी आवाज़ कहाँ से आ रही? तो बस यहाँ पे खाना हो गया था, मतलब हस्बैंड ने खा लिया, बच्चों ने ले लिया था, मम्मी जी पापा जी ने नहीं खाया। तो मैंने कहा चलो गैस साफ़ कर लेती हूँ और जितने भी सारे बर्तन हैं इनको क्लीन कर लेती हूँ। तो आज का Vlog आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। हाँ, सॉरी बोलना चाहती हूँ आप सभी लोगों की Vlog ज़्यादा बड़ा नहीं बन पाया, पूरे नौ मिनट का ही बना है। तो आप सभी लोग प्यार दीजिएगा, सपोर्ट करिएगा मुझे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलते हैं कल के Vlog में। Bye bye.